नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। यह dictation विशेषकर Allahabad High Court में जो लोग स्टेनोग्राफी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए है। रेडी हो जाइए पाँच सेकंड में। यह सतर्क हो जाने का समय है। लाल सेना ने अरुणाचल प्रदेश के तवांग क्षेत्र में एक बार फिर जो दुस्साहस दिखाया है वह बताता है कि दो साल पहले गलवान घाटी में दोनों देशों की सेनाओं के बीच जिस तरह की झड़प हुई थी उससे चीन ने कुछ सीखा नहीं है। साथ ही उसने अपने इरादों को बदला भी नहीं है। पिछले शुक्रवार को वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर जिस तरह से चीन ने 300 से ज्यादा सैनिकों ने घुसपैठ की कोशिश कर हमारे एक पोस्ट पर कब्जा करने का प्रयास किया और फिर दोनों सेनाओं के बीच जिस तरह से हाथापाई हुई वह कोई सामान्य घटना नहीं है। तवांग एक ऐसा इलाका है जहां दोनों देशों की सेनाएं नियमित रूप से निगरानी करती हैं। निगरानी दस्तों का कई बार आमना सामना भी हो जाता है, लेकिन कुछ भी अप्रिय नहीं होता है। ये निगरानी दस्ते छोटे होते हैं और आमतौर पर वे अपनी हद में ही रहते हैं, लेकिन एकाएक 300 सैनिक अगर निकल पड़ते हैं तो इसमें कुछ भी नियमित जैसा नहीं है। इसका एक ही अर्थ है कि किसी खास मकसद या रणनीति से उन्होंने यह कदम बढ़ाया है। कम से कम यह लाल सेना की स्थानीय टुकड़ियों के स्तर पर किया गया फैसला तो नहीं ही होगा। पैरा। हालांकि यह सब अप्रत्याशित भी नहीं है। पिछले कुछ साल में चीन ने जिस तरह से सीमा क्षेत्र में भारी बुनियादी ढांचा कायम किया है और गांव तक बसा दिए हैं, उसने भारत के सैन्य विशेषज्ञों के कान तो काफी पहले ही खड़े कर दिए थे। दुनिया भर के विशेषज्ञ अक्सर चीन की सलामी स्लाइसिंग नीति का जिक्र करते हैं। दक्षिण चीन सागर के इलाके में चीन जिस तरह से काबिज होने की कोशिश कर रहा है, उसकी व्याख्या इसी नीति से की जाती है। चीन पहले अपनी पूरी आक्रामकता के साथ एक छो, बहुत छोटा सा कदम बढ़ाता है और फिर कुछ समय के लिए रुककर शांत हो जाता है। इस तरह से वह धीरे धीरे आगे बढ़ता जाता है। अंदेशा है कि चीन इसी नीति को भारत के साथ लगने वाली वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भी आजमाना चाहता है। गलवान और डोकाला में भी यही दिखाई दिया था। मुमकिन है कि मौसम को ध्यान में रखकर यह समय चुना गया हो। तवांग का यांगत्से क्षेत्र आने वाले कुछ ही समय में बर्फ की चपेट में होगा। बर्फबारी के इस मौसम में सीमा की गश्त भी आसान नहीं होती है। हो सकता है कि चीन उस स्थिति का फायदा उठाने के लिए थोड़ा पहले ही आगे बढ़ जाना चाहता हो। पैरा, जो भी हो, भारतीय सेना ने चीन के इन इरादों को सिरे नहीं चढ़ने दिया। अच्छी बात यह भी है कि भारत ने पहले से ही उस इलाके में जवाबी बुनियादी ढांचा खड़ा करना शुरू कर दिया है। वहां सड़कें बनने लगी हैं ताकि किसी भी हालात के लिए सेना के आवागमन को आसान बनाया जा सके। लेकिन फिलहाल हालात को शांत करने के लिए भारतीय सेना की कोशिश रंग लाती दिखी है। दोनों सेनाओं के स्थानीय अधिकारियों की फ्लैग मीटिंग के बाद तवांग का यांगत्से क्षेत्र शांत है। जिस तरह से भारतीय सेना ने प्रत्युत्तर दिया, उसके बाद चीन के पास इसके अलावा कोई विकल्प भी नहीं था। लेकिन खतरा टला नहीं है और ऐसी साजिश फिर हो सकती है। पहले डोकाला और फिर गलवान जैसे उदाहरण यह बताते हैं कि चीन हर बार अपना दुस्साहस दिखाने के लिए कोई नया भूगोल चुन लेता है। हमारे लिए हर जगह हरदम सतर्क रहना इसीलिए ज़रूरी है। उम्मीद है dictation आपको अच्छी लगी हो। यदि आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लें रेगुलर वीडियोस को पाने के लिए, ताकि एग्जाम तक आप खूब प्रैक्टिस कर सकें। चैनल पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हैं playlist में। यदि आप आध्यात्मिक मैटर लिखना चाहते हैं तो उसके लिए पड़ी हुई हैं ढेर सारी वीडियोस, ठीक। यदि आप yojana magazine से या kurukshetra magazine से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसकी वीडियोस पड़ी हुई हैं अलग अलग स्पीड्स में, ठीक। और यदि आप Ramdhari Gupta की कुछ वीडियोस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसकी भी वीडियोस पड़ी हैं, हालांकि पूरी नहीं है लेकिन कुछ है, तकरीबन तीस से पैंतीस वीडियोस हैं, उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। एडिटोरियल की ढेर सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, लीगल मैटर्स की वीडियोस हैं, तो आप प्लीज़ एक बार playlist विजिट करें और प्रैक्टिस को जारी रखें। That's all for today, thanks.